सुशान सिंग राजपूत की हत्या के बाद कई चीज़े बाहर निकल के आई हैं कुछ मैंने इंटर्विउस पड़े हैं कुछ डिरेक्टली भी बात की है तो उनके पिता जी का कहना है कि वह फिल्म इंडस्ट्री में हो रही ही टेंशन के करके बहुत जादा परेशान थे अपमान और बैज़ती नहीं सेहन कर पाया तो अब मैं आपको बताऊंगी कि मुवी माफिय ने नाख की सिर्फ उनको बैं किया था सिस्टेमाटिक डिस्मेंटिलिंग कैसे कत्रा करके उनका दिमाग तोड़ा गया है उनको मारा गया है तो ब्लाइन आइटम आप इसले मिला हुआ है साइकोटिक है इस तरह से जो की मनाली से डिस्क्रिप्शन पूरी दी जाएगी मगर नाम नहीं लिखा जाएगा 23 ऑगस 2017 को बॉलिवूड लाइफ सुषान के बारे में लिखता है कि वो जब भी सेक्स करता है तो सिर्फ अपने ही गाने सुनता है वो सबसे 2016 में मुंबई میरा लिखता है कि सुषान्त एक ट्रक ड्राइवर की तरह लगता है 22 फर गडवरी 2019 को मुंबई मीरा लिखता है कि पार्टी में तमाशा करने के बाद सुषान्त ने सकांच की बॉटल एक डिरेक्टर के सर पे दे मारी 5.8.2018 को डियाने लिखता है कि सुषान् चलते अब जेल जा सकता है और ऐसी नाजाने कितने अंगिनत जूट और यह जो बुद्धी जीवी जर्रलिस्ट है यह जो चील का हुए गिद है जो मुवी माफिया के पाले हुए है यह इसको मेंटल, इमोशनल, साइकोलोजिकल लिंचिंग को जर्नलिजम कहते हैं मेरे बारे मैं आज तक जो भी कहा गया मैंने कुछ निका लेकिन जब एक सुतंतरता सेनानी के खिलाफ गंदगी लिखी गई मैंने उस जर्नलिस्ट को कांफरेंट किया आपको पता है उसी राचार सीनिय जर्नलिस्ट ने मेरे खिलाफ एक गिल्ड बनाई एलांग किया गया कि इसकी फिल्म को बैंक किया जाए फ्लॉप किया जाए आपको तीन हजार जर्नलिस्ट गैंग अप होते हैं एक अकेली लड़की पर उसकी इमोशनल लिंचिंग करते हैं सरयाम और यह समाज कुछ नहीं कहता है कानून कुछ नहीं कहता है मैंने उनको उन पर केस करने की कोशिश की मगर एक महीने बाद वो गाइब हो गए मेरी फिल्म रीलीज होई गाइब हो गए तो मेरा कहने का मतलब यह है कि अगर यह समाज जिस अन्याय की बुनियाद पर खड़ा है और कभी आवाज नहीं आप यह पढ़ते हैं चटकारे लेते हैं कभी आपने सोचा है कि कभी नेपो किड्स के बारे में यह क्यों नहीं लिखा जाता है तो यह अन्याय का फंदा किसी दिन आपके बच्चों के गले में लटका मिलेगा आपके गले में लटका मिलेगा इसलिए जब तालियां कि तब आपको पता चलेगा कि क्या गुजरती होगी ताज़ा अपडेट्स के लिए अर्थपरकाश ट्रीवी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें